क्या ये सब्ज़ी देखकर आपके मुँह में भी पानी आ रहा है? बिल्कुल आ रहा होगा, क्योंकि ये बनी ही इतनी टेस्टी है कि आपके मुँह में पानी आ जाए। और इस रेसिपी का नाम है रॉयल मुगलई मटर पनीर। तो चलिए बनाते हैं बिल्कुल होटल स्टाइल हमारी रॉयल मुगलई मटर पनीर। हाय एवरीवन, मैं हूँ पारुल, कुक विद पारुल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आप पैन या एक कढ़ाई चढ़ाइए, गैस को ऑन करेंगे। इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच ऑयल। आप यहाँ पर घी भी ले सकते हैं। ऑयल को हल्का गर्म करेंगे। अब सबसे पहले हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ मैंने ली है एक इंच दालचीनी, चार लौंग, सात आठ काली मिर्च साबुत। ये सभी खड़े मसाले बहुत ही जरूरी हैं इस रेसिपी में, तभी इसमें बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। कुछ डालेंगे हम इलायची, दो छोटी इलायची ली है मैंने, एक बड़ी इलायची। अगर आपके पास बड़ी काली इलायची नहीं है तो यहाँ पर आप चार छोटी इलायची डालें। अब हम डालेंगे जीरा, एक छोटी चम्मच, एक बड़ी चम्मच साबुत धनिया, जो इसको बहुत ही बढ़िया स्वाद देगा। फ्लेम को लो कर देंगे, कोई भी चीज जले नहीं। दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई। ये मैंने लिए हैं बारह से पंद्रह काजू। इसको भी अच्छी तरीके से हम भूनेंगे। फ्लेम को लो रखें। अब इसमें हम डालेंगे एक प्याज, जिसे मैंने चॉप कर लिया है। मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। इस तरह से जब आप खड़े मसाले जो हमने डाले हैं और प्याज इस तरह भून रहे हैं, जो एक स्पेशल फ्लेवर सब्जी में आएगा वो बिल्कुल देखने लायक होगा। हल्का सा सुनहरा प्याज को लगभग एक मिनट के करीब भून लेंगे। और अब इस स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट। अगर पेस्ट नहीं है तो आप अदरक को ग्रेट करके डाल रहे हैं और लहसुन को भी बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर लें। अच्छी तरीके से भूनेंगे सभी चीजों को। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें, जिससे कोई भी चीज जले नहीं, वरना स्वाद खराब हो जाएगा अगर जल गई तो। एक मिनट अच्छे से भुनने के बाद इसमें हम डालेंगे, ये मैंने तीन टमाटर को मैंने रफली बस इसी तरह काट लिया है। आप टमाटर भी इसमें ही डाल दें। इसको भी अच्छे से भूनेंगे। प्याज को हमें बहुत ज्यादा यहाँ नहीं भूनना है। मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच नमक। इस स्टेज पर नमक डालने से सभी चीजें बढ़िया से गल जाएँगी। फ्रेंड्स, बहुत बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है सारे खड़े मसालों की और सभी चीजों की। यहाँ मैं एक चीज और बोलना चाहूँगी, जो लोग प्याज या लहसुन नहीं खाते हैं तो जो ग्रेवी मैंने आपके साथ शेयर की थी, नो अनियन नो गार्लिक वाली, यानी जो बिना प्याज लहसुन की ग्रेवी मैंने शेयर की थी, उसका वीडियो आप जरूर देखें और उस ग्रेवी में आप ये सब्जी बना सकते हैं, उसमें भी ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और दो मिनट के लिए लिड लगा देंगे, ढक्कन से ढक दीजिए, जिससे थोड़े बढ़िया से टमाटर प्याज सब बिल्कुल मैश हो जाए, बढ़िया से घुट जाए। दो मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं।
परफेक्ट। सभी चीज़ें ऑयल छोड़ रही हैं और अच्छे से पक गई हैं। तो गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इस मिक्स को ठंडा होने देते हैं, क्योंकि हमें ये पीसना है मिक्सी में। गरम बिल्कुल भी नहीं पीसेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसको मिक्सी में पीसेंगे। तो आप लीजिए ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में हम सारे मिक्स को डालेंगे और उसके एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। एकदम से अच्छे से पीस करके हम इसे पीस लेते हैं। पेस्ट बिल्कुल रेडी हो गया है। ये देखिए मैंने फाइन इसको पीस लिया है। अब गैस पर कढ़ाई चढ़ाएँगे, गैस को ऑन करेंगे और इसमें हम डालेंगे एक बड़े चम्मच बटर, जो इसको बहुत ही बढ़िया होटल स्टाइल, बहुत ही टेस्टी स्वाद देगा। अभी हम इसमें डालेंगे कुछ बूंद ऑयल की, लगभग एक छोटी चम्मच। दोनों चीज मिलाने से आपका जो बटर है वो उड़ता नहीं है। अब हम डालेंगे एक तेज पत्ता, आधा छोटे चम्मच हल्दी, एक बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। इसमें मिर्च कम होती है पर बहुत ही बढ़िया कलर आ जाता है। मसाले जले नहीं, फ्लेम को थोड़ा लो कर दीजिए और पूरा पेस्ट जो हमने अभी मिक्सी में पीसा था उसको अब हम यहाँ डालेंगे। अब पेस्ट को मसालों के साथ अच्छी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये बिल्कुल ऑयल छोड़ने लगेगा। बहुत बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है, पूरा किचन महक रहा है इसकी खुशबू से। जिस प्रकार से मैंने यहाँ बटर डाला है, आप बटर की जगह पर घी या फिर आप ऑयल भी यूज कर सकते हैं। बटर से थोड़ा सा रॉयल और थोड़ा सा होटल जैसा स्वाद आ जाता है। बहुत ही बढ़िया ये सब्जी बनती है। एक बार तो आप जरूर बनाइएगा इसको, फिर तो आप बार-बार ही बनाएँगे। आधा छोटी चम्मच मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर। सभी चीजों को मिक्स करके लो टू मीडियम फ्लेम पर तब तक इसको भूनेंगे जब तक कि ये ऑयल ना छोड़ने लगे। जैसे ये ऑयल छोड़ने लगेगी तो आप समझ जाइए कि आपकी जो ग्रेवी है वो बिल्कुल बढ़िया भुन चुकी है। ये बहुत ही ज़रूरी पॉइंट होता है किसी भी अच्छी सब्जी को बनाने के लिए। और अब आप ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी ग्रेवी भुनी है, पूरा ऑयल छोड़ रही है और बहुत बढ़िया कलर भी आ गया है। हमें बहुत ज़्यादा मसाले अब यहाँ डालने की इसलिए आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमने सभी खड़े मसाले अच्छी तरीके से भून करके पीस लिए थे और जो इस पेस्ट में है, इसलिए हमें एक्स्ट्रा कोई भी यहाँ पर अब मसाले नहीं डालने होंगे। मैं डाल रही हूँ इसमें एक कप पानी। गैस को मीडियम टू हाई कर दीजिए। कितना पतला या कितना आपको गाढ़ा रखना है उसी अनुसार आप पानी की मात्रा थोड़ी सी कम या ज्यादा कर सकते हैं, क्योंकि ये चीजें थोड़ी सी गाढ़ी ही अच्छी लगती हैं। इसमें मैं आधा छोटी चम्मच नमक और डाल रही हूँ, क्योंकि नमक हमने पानी मिलाया तो अब नमक थोड़ा सा कम हो गया। जो हमने पेस्ट तैयार किया था उसमें भी नमक डाला था, तो उसी हिसाब से आप नमक को यहाँ डालें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप हरी उबली मटर। आप चाहें तो फ्रोजन मटर भी ले सकते हैं या ताजी, एक बार उसे उबाल लें और हल्की सी चीनी का दाना डालकर उबालेंगे तो हरा ही रंग बना रहेगा। अच्छे से मटर को भी मिक्स कर देते हैं, फ्लेम को मीडियम कर देंगे।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच क्रीम, जो आपकी अमूल फ्रेश क्रीम आती है वो ले लें। अगर आपके पास क्रीम नहीं है घर में तो आप लें दो चम्मच मलाई और एक चम्मच दही, दोनों को अच्छे से फेंट लें। आप वो भी क्रीम की जगह पर डाल सकते हैं। तो लगभग एक से दो चम्मच आप डाल दें क्रीम, और क्रीम को भी इसी के साथ अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया एकदम क्रीमी टेक्सचर की हमारी मुगलई मटर पनीर बहुत बहुत स्वादिष्ट बनेगी। और अब हम इस पर लगा देते हैं लगभग सात से आठ मिनट के लिए लिड और फ्लेम को मीडियम कर देंगे, जिससे सभी चीजें बिल्कुल बढ़िया से पक जाएं और हमारी मुगलई मटर पनीर एकदम जबरदस्त बने। ये मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर, इंडियन कॉटेज चीज। पनीर को हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम पनीर को कट कर लेंगे। लगभग सात आठ मिनट हो चुके हैं, तो चलिए चेक कर लेते हैं। वाह, बहुत ही बढ़िया। अब इसमें हम डालेंगे, फ्लेम को थोड़ा लो कर देंगे, पनीर के क्यूब्स जो भी हमने कट किए थे, इसको भी इसके साथ मिक्स करेंगे। देखिए क्या रंगत आई है सब्जी की, आप देख सकते हैं, मुझे कहने की भी जरूरत नहीं कि इस सब्जी का स्वाद क्या होगा। बिल्कुल रॉयल हमारी मुगलई मटर पनीर बनकर के तैयार हुई है। थोड़ा सा एक उबाल और लेते हैं जिससे पनीर में भी बढ़िया स्वाद आ जाए। कितनी टेस्टी हमारी मुगलई मटर पनीर बनी है, बहुत ही लाजवाब। और ये लीजिए, बिल्कुल शानदार हमारी एकदम रॉयल मुगलई मटर पनीर बनी है। गैस को करते हैं ऑफ क्योंकि इसमें उबाल आ गया है, और इसको करते हैं सर्व। तो ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है बहुत ही डिलीशियस रॉयल मुगलई मटर पनीर। और इस मटर पनीर की तो बात ही कुछ और है। जैसे आपने देखा कि मैंने जिस तरीके से इसको बनाया है, आप जरूर ट्राई कीजिए। आप जो सिंपल मटर पनीर बनाते हैं उसको भूल जाएंगे, और होटल की सब्जियों का तो आप नाम नहीं लेंगे जब आप ये मुगलई मटर पनीर इस तरह बनाएंगे। मेरे कहने पे एक बार आप इसे जरूर बनाएं मेरी रेसिपी से। आप मुझे खुद ही फीडबैक में लिखेंगे कि मुगलई मटर पनीर बहुत ही स्पेशल बनी। और ये जो मैंने मुगलई मटर पनीर बनाई है, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि अगर आपने इसको बनाया तो आप इसको महीने में तो एक बार जरूर बनाएंगे। और इस मुगलई मटर पनीर को आप एंजॉय कर सकते हैं किसी भी नान के साथ, रोटी के साथ, तंदूरी रोटी के साथ, चावल के साथ या गर्मा गर्म पूड़ियों के साथ, सभी के साथ ये बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगती है। तो बनाइए इस रॉयल डेलिकेसी को और मुझे जरूर बताइए ये आपको कैसी लगी। और ये रॉयल मुगलई मटर पनीर बनाने के लिए मैंने बहुत बहुत मेहनत की है, जिससे मैं आपके साथ एकदम ऑथेंटिक फ्लेवर जो मुगल्स का होता है वो आपके साथ शेयर कर पाऊं। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।